दोस्तों नमस्कार, colonel Ajay CEO Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूं। आज 28 जून सन 2023। दोस्तों मसाले पर देश का पहला चैनल है, ड्राई फ्रूट्स और मसाले पर लगातार आपको अपडेट विश्लेषण देते हैं। देश दुनिया की खबर से आपको रूबरू कराते हैं। जीरा, धनिया, लाल मिर्च, काली मिर्च, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, हल्दी, सौंफ, अजवाइन, काजू, बादाम, मखाना, किशमिश, इन सभी पर हमारे चैनल पे आपको अपडेट मिलते हैं। दोस्तों मगज यानी तरबूज के बीज के ज़बरदस्त तेज़ी को देखते हुए सरकार को अब तरबूज बीज के आयात की मंजूरी देनी पड़ी है। गौरतलब है कि सरकार ने तरबूज के बीज की इंपोर्ट के ऊपर बैन लगा रखा था, लेकिन बेहिसाब तेजी को देखते हुए अब सरकार ने तरबूज के बीज का इंपोर्ट खोलने का किया है फैसला। दोस्तों 8 जून को सरकार ने तरबूज की बीज की इंपोर्ट करने के लिए इजाज़त दे दी है। दोस्तों मगज के बीज की शानदार तेजी और शॉर्टेज को चलते हुए ये निर्णय लेना ही पड़ा है। इस समाचार से मगज के बीच में बीज में कुछ गिरावट बढ़ गई थी, लेकिन दोबारा इसमें बाउंस बैक हो सकता है। गौरतलब है कि आयात लाइसेंस हेतु आवेदन के लिए अंतिम तारीख 15 जून है। सरकार सरकार द्वारा गत 31 अक्टूबर 2022 के बाद अब तक तरबूज के बीज पर आयात पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। इसे 8 जून को इसके आयात पर प्रतिबंध 31 अक्टूबर सन 2023 के लिए हटा दिया गया है। सरकार द्वारा नोटिफिकेशन भी जारी की गई थी और इसके प्रभाव से 20 जून तक बाजारों में मगज बीज के ऊपर कुछ दबाव देखा गया, लेकिन पाइपलाइन में माल खाली होना और थोड़ी सी खपत वाले उद्योग में माल निकलते ही इसके अंदर दोबारा ये 750 से 760 रुपये प्रति किलो के भाव हो गए हैं। जोधपुर लाइन में मगज तरबूज का स्टॉक बिल्कुल नहीं के बराबर है और दूसरी ओर खपत वाले उद्योगों में सावन की मांग को देखकर पकड़ मजबूत हो गई है। यही कारण है कि सौ रुपये और बढ़ जाने की अब कोई संभावना नज़र आ रही है, लेकिन सूडान के टेंडर वाले माल आने पर ये तेजी मंदी में भी बदल सकती है। गौरतलब है गौरतलब है कि सरकार द्वारा पैंतीस हजार मैट्रिक टन तरबूज सीड की अनुमति दी गई है।
गौरतलब है कि गत वर्ष नया माल आने के समय यानी अगस्त के आसपास मगज तरबूज दिल्ली में 160 से एक सौ पैंसठ रुपये प्रति किलो से नीचे बिका था। उस भाव में स्टॉकिस्टों की चारों तरफ लिवाली से 750 से 760 भाव हो गए हैं। ऊपर में आयात प्रतिबंध हटने से के पहले मगज के बीज का भाव 830 रुपये तक बिक गया था। गौरतलब है कि पिछले साल 160 से एक सौ पैंसठ रुपये वाला माल 830 रुपये बिक गया था। मगज तरबूज में इस तरह से लगभग 300 प्रतिशत से अधिक की तेजी को देखकर सरकार द्वारा आयात प्रतिबंध हटाने का निर्णय लिया गया है। और इस भावों के ऊपर जिनके भी पास मगज के बीज हैं उनको मुनाफा वसूल अगले कुछ समय में करना उचित रहेगा। दोस्तों, कहा जाता है कि जो मुनाफा समय से नहीं बुक करता है वो बाद में पछताता है, और एग्रो कमोडिटीज़ के अंदर तो वो जो समय पे मुनाफा वसूल करे और मंदी में माल खरीदे वो ही इस खेल के अंदर, इस व्यापार के अंदर विजयी होता है। दोस्तों, याद कीजिए, पचास रुपये पर हल्दी कोई लेने वाला नहीं था जब हमने आपको हल्दी की बात कही थी, और आज पचानवे रुपये और सौ रुपये पे हल्दी के, के खरीदार आ रहे हैं। जीरा पिछले साल अठारह से बीस हज़ार, बाईस हज़ार में कोई लेने को तैयार नहीं था। आज जीरे के अंदर भाव साठ हज़ार, पचपन हज़ार की बातें, सत्तर हज़ार की बातें हो रही हैं। सौंफ के अंदर हमने डेढ़ महीने पहले आपको तेज़ी की बात कही थी, अजवाइन में हमने आपको तेज़ी की बात कही थी, सारी सत्य निकली। धनिया तीन गुनी बिजाई, तीन गुनी पैदावार, तीन गुना स्टॉक की बात की थी। देखिए धनिए के अंदर निचले स्तर से कितनी शानदार रिकवरी हुई। दोस्तों, यदि आप ड्राई फ्रूट्स और स्पाइस यानी मसालों के व्यापारी हैं, स्टॉकिस्ट हैं, तो हमारी विशेष रिपोर्ट को ज़रूर आप ट्राई करें। नंबर स्क्रीन पे दिया गया है, ज़रूर संपर्क कर सकते हैं। All the very best, good luck, happy trading.